C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-7, Tribhujon ki Sarwangsamta, पृष्ठ एक सौ उनसठ। सात दशमलव सात, Samkon Tribhujon में Sarwangsamta. दो Samkon Tribhujon की स्थिति में Sarwangsamta को यथायोग्य विशेष ध्यान देना होता है। ऐसे Tribhujon में दो समकोण पहले ही बराबर होते हैं, अतः Sarwangsamta प्रतिबंध आसान हो जाता है। क्या आप एक Tribhuj ABC बना सकते हैं जिसमें कोण B 90 degree के बराबर हो? आकृति सात दशमलव दो नौ में दिखाया गया। यदि एक केवल भुजा BC ज्ञात हो, दो केवल कोण C का पता हो, तीन कोण A और C की जानकारी हो, चार भुजा AB और BC की जानकारी हो, पांच कर्ण AC और AB या BC में से एक भुजा की जानकारी हो। आकृति सात दशमलव दो नौ। यहाँ एक Tribhuj दिया गया है, Tribhuj ABC, जिसमें कोण B बराबर 90 डिग्री है। इनकी खाका आकृतियां बनाने का प्रयास कीजिए। आप देखेंगे कि चार और पांच Tribhuj बनाने में आपकी सहायता करते हैं, परंतु स्थिति चार साधारणतया SAS प्रतिबंध ही है। स्थिति पांच कुछ नई है। यह निम्न प्रतिबंध की ओर अग्रसर करता है। RHS Sarwangsamta प्रतिबंध। यदि एक सुमेलन के अंतर्गत किसी Samkon Tribhuj का कर्ण और एक भुजा क्रमशः किसी दूसरे Samkon Tribhuj के कर्ण और एक भुजा के बराबर हों, तो वे Tribhuj सर्वांग सम होते हैं। हम इसे RHS Sarwangsamta क्यों कहते हैं, इसके बारे में सोचिए। उदाहरण आठ, Tribhujon के युग्मों के कुछ भागों के निम्न माप दिए गए हैं। RHS Sarwangsamta प्रतिबंध का प्रयोग करके बताइए कि क्या ये Tribhuj युग्म सर्वांग सम हैं या नहीं। सर्वांग सम Tribhujon की स्थिति में उत्तर को सांकेतिक रूप में भी लिखिए। Tribhuj ABC, Tribhuj PQR।
एक, कोण बी बराबर 90 डिग्री, AC बराबर 8 सेंटीमीटर, AB बराबर 3 सेंटीमीटर। कोण P बराबर 90 डिग्री, PR बराबर 3 सेंटीमीटर, QR बराबर 8 सेंटीमीटर। दो, कोण A बराबर 90 डिग्री, AC बराबर 5 सेंटीमीटर, BC बराबर 9 सेंटीमीटर। कोण Q बराबर 90 डिग्री, PR बराबर 8 सेंटीमीटर, PQ बराबर 5 सेंटीमीटर। हल। एक, यहाँ कोण B बराबर कोण P बराबर 90 डिग्री है। कर्ण AC बराबर कर्ण RQ बराबर 8 सेंटीमीटर है और भुजा AB बराबर भुजा RP बराबर 3 सेंटीमीटर है। अतः Tribhuj ABC Tribhuj RPQ का सर्वांग सम है। RHS Sarwangsamta प्रतिबंध के अंतर्गत। आकृति सात दशमलव तीन शून्य एक। आकृति सात दशमलव तीन शून्य एक। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj PQR और Tribhuj ABC। Tribhuj PQR का माप है PR बराबर 3 सेंटीमीटर, RQ बराबर 8 सेंटीमीटर और कोण P बराबर 90 डिग्री। Tribhuj ABC का माप है AB बराबर 3 सेंटीमीटर, AC बराबर 8 सेंटीमीटर और कोण B बराबर 90 डिग्री। दो, यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ABC और Tribhuj PQR। Tribhuj ABC का माप है AC बराबर 5 सेंटीमीटर, BC बराबर 9 सेंटीमीटर और कोण A बराबर 90 डिग्री। Tribhuj PQR का माप है PR बराबर 8 सेंटीमीटर, PQ बराबर 5 सेंटीमीटर और कोण Q बराबर 90 डिग्री। पृष्ठ 160। दो, यहाँ कोण A बराबर कोण Q बराबर 90 डिग्री है और भुजा AC बराबर भुजा PQ बराबर 5 सेंटीमीटर है, लेकिन कर्ण BC कर्ण PR के बराबर नहीं है। आकृति सात दशमलव तीन शून्य दो। अतः Tribhuj सर्वांग सम नहीं है। उदाहरण नौ। आकृति सात दशमलव तीन एक में DA AB के समकोण पर है, CB AB के समकोण पर है और AC बराबर BD है। ए Tribhuj ABC और Tribhuj DAB में बराबर भागों के तीन युग्म बताइए। बी निम्न में कौन सा कथन सत्य है? एक, Tribhuj ABC Tribhuj BAD का सर्वांग सम है। दो, Tribhuj ABC Tribhuj ABD का सर्वांग सम है।
आकृति सात दशमलव तीन एक। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj DAB और Tribhuj CBA। कोण ए बराबर 90 डिग्री, कोण बी बराबर 90 डिग्री और BD बराबर AC है। हल। बराबर भागों के तीन युग्म ये हैं। कोण ABC बराबर कोण BAD बराबर 90 डिग्री, AC बराबर BD दिया गया है, AB बराबर BA उभयनिष्ठ भुजा, अतः Tribhuj ABC Tribhuj BAD के सर्वांगसम है, RHS Sarwangsamta प्रतिबंध से, इसलिए कथन एक सत्य है। कथन दो सत्य नहीं है क्योंकि शीर्षों में सुमेलन सही नहीं है। इन्हें कीजिए। एक। आकृति सात दशमलव तीन दो में त्रिभुजों के कुछ भागों की माप दी गई है। RHS Sarwangsamta प्रतिबंध का उपयोग करके बताइए कि कौन-कौन से Tribhuj युग्म सर्वांगसम हैं। सर्वांगसम त्रिभुजों की स्थिति में उन्हें सांकेतिक रूप में लिखिए। यहाँ चार अलग-अलग त्रिभुजों के युग्म दिए गए हैं। आकृति सात दशमलव तीन दो। एक। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj PQR और Tribhuj DEF। Tribhuj PQR का माप है PQ बराबर तीन सेंटीमीटर, PR बराबर छह सेंटीमीटर और कोण Q बराबर नब्बे डिग्री। Tribhuj DEF का माप है DE बराबर दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर, DF बराबर छह सेंटीमीटर और कोण E बराबर नब्बे डिग्री। दो। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ABC और Tribhuj DAB। Tribhuj ABC का माप है AB बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, AC बराबर दो सेंटीमीटर और कोण C बराबर नब्बे डिग्री। Tribhuj DAB का माप है AB बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, BD बराबर दो सेंटीमीटर और कोण D बराबर नब्बे डिग्री। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ABC और Tribhuj ADC। Tribhuj ABC का माप है AB बराबर तीन दशमलव छह सेंटीमीटर और कोण B बराबर नब्बे डिग्री। Tribhuj ADC का माप है AD बराबर तीन दशमलव छह सेंटीमीटर और कोण D बराबर नब्बे डिग्री। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj PQS और Tribhuj PRS। Tribhuj PQS का माप है PQ बराबर तीन सेंटीमीटर और कोण S बराबर नब्बे डिग्री। Tribhuj PRS का माप है PR बराबर तीन सेंटीमीटर और कोण S बराबर नब्बे डिग्री।
पृष्ठ एक सौ इकसठ। दो, आर एच एस Sarwangsamta प्रतिबंध से Tribhuj ए बी सी और Tribhuj आर पी क्यू की Sarwangsamta स्थापित करना है। यदि यह दिया गया हो कि कोण बी बराबर कोण पी बराबर 90 डिग्री है और ए बी बराबर आर पी है, तो अन्य किस और सूचना की आवश्यकता है? तीन, आकृति सात दशमलव तीन तीन में बी डी और सी ई Tribhuj ए बी सी के शीर्ष लंब हैं और बी डी बराबर सी ई है। एक, Tribhuj सी बी डी और Tribhuj बी सी ई में बराबर भागों के तीन युग्म बताइए। दो, क्या Tribhuj सी बी डी Tribhuj बी सी ई के सर्वांगसम है? क्यों अथवा क्यों नहीं? तीन, क्या कोण डी सी बी कोण ई बी सी के बराबर है? क्यों या क्यों नहीं? आकृति सात दशमलव तीन तीन। यहाँ Tribhuj ए बी सी दिया गया है जिसमें बी डी और सी ई Tribhuj ए बी सी के शीर्ष लंब हैं। चार, ए बी सी एक समद्विबाहु Tribhuj है जिसमें ए बी बराबर ए सी और ए डी इसका शीर्ष लंब है। आकृति सात दशमलव तीन चार। एक, Tribhuj ए डी बी और Tribhuj ए डी सी में बराबर भागों के तीन युग्म बताइए। दो, क्या Tribhuj ए डी बी Tribhuj ए डी सी के सर्वांग सम है? क्यों अथवा क्यों नहीं? तीन, क्या कोण बी कोण सी के बराबर है? क्यों या क्यों नहीं? चार, क्या बी डी बराबर सी डी है? क्यों या क्यों नहीं? आकृति सात दशमलव तीन चार। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ए बी डी और Tribhuj ए सी डी। कोण डी बराबर 90 डिग्री दिया गया है। अब हम अभी तक देखे गए प्रतिबंधों पर आधारित कुछ उदाहरणों और प्रश्नों को देखेंगे। प्रश्नावली सात दशमलव दो। एक, निम्न में आप कौन से सर्वांगसम प्रतिबंधों का प्रयोग करेंगे? ए दिया है ए सी बराबर डी एफ, ए बी बराबर डी ई, बी सी बराबर ई एफ, इसलिए Tribhuj ए बी सी Tribhuj डी ई एफ का सर्वांगसम है। बी दिया है जेड एक्स बराबर आर पी, आर क्यू बराबर जेड वाई, कोण पी आर क्यू बराबर कोण एक्स जेड वाई, इसलिए Tribhuj पी क्यू आर Tribhuj एक्स वाई जेड का सर्वांगसम है।
सी दिया है कोण एम एल एन बराबर कोण एफ जी एच, कोण एन एम एल बराबर कोण G F H, M L बराबर एफ जी, इसलिए Tribhuj एल एम एन Tribhuj जी एफ एच का सर्वांगसम है। डी दिया है ई बी बराबर डी बी, ए ई बराबर बी सी, कोण ए बराबर कोण सी बराबर नब्बे डिग्री, इसलिए Tribhuj ए बी ई Tribhuj सी डी बी का सर्वांगसम है। यहाँ कई Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ए बी सी और Tribhuj डी ई एफ, Tribhuj पी क्यू आर और Tribhuj एक्स वाई जेड, Tribhuj एल एम एन और Tribhuj एफ जी एच, Tribhuj ए ई बी और Tribhuj बी सी डी। पृष्ठ एक सौ बासठ। दो, आप Tribhuj ए आर टी और Tribhuj पी ई एन की Sarwangsamta दर्शाना चाहते हैं। ए, यदि आप एस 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 Sarwangsamta प्रतिबंध का प्रयोग करें तो आपको दर्शाने की आवश्यकता है एक, ए आर बराबर डैश, दो, आर टी बराबर डैश, तीन, ए टी बराबर डैश। बी, यदि यह दिया गया है कि कोण टी बराबर कोण एन है और आपको एस ए एस प्रतिबंध का प्रयोग करना है तो आपको आवश्यकता होगी एक, आर टी बराबर डैश और दो, पी एन बराबर डैश। सी, यदि यह दिया गया है कि ए टी बराबर पी एन और आपको ए एस ए प्रतिबंध का प्रयोग करना है तो आपको आवश्यकता होगी एक, डैश बराबर डैश, दो, डैश बराबर डैश। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ए आर टी और Tribhuj पी ई एन। तीन, आपको Tribhuj ए एम पी को Tribhuj ए एम क्यू का सर्वांगसम दर्शाना है। निम्न चरणों में रिक्त कारणों को भरिए। क्रम कारण। एक, पी एम बराबर क्यू एम, एक डैश। दो, कोण पी एम ए बराबर कोण क्यू एम ए, दो डैश। तीन, ए एम बराबर ए एम, तीन डैश। चार, Tribhuj ए एम पी सर्वांगसम है Tribhuj ए एम क्यू के, चार डैश। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ए एम पी और Tribhuj ए एम क्यू, जिनमें पी एम बराबर एम क्यू दिया गया है।
चार, Tribhuj ए बी सी में कोण ए बराबर 30 डिग्री, कोण बी बराबर 40 डिग्री और कोण सी बराबर 110 डिग्री है। Tribhuj पी क्यू आर में कोण पी बराबर 30 डिग्री, कोण क्यू बराबर 40 डिग्री और कोण आर बराबर 110 डिग्री है। एक विद्यार्थी कहता है कि ए ए ए Sarwangsamta प्रतिबंध से Tribhuj ए बी सी Tribhuj पी क्यू आर का सर्वांग सम है। क्या यह कथन सत्य है? क्यों या क्यों नहीं? पांच, आकृति में दो Tribhuj ए आर टी तथा ओ डब्ल्यू एन सर्वांग सम हैं, जिनके संगत भागों को अंकित किया गया है। हम लिख सकते हैं Tribhuj आर ए टी सर्वांग सम है डैश का। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ए आर टी और Tribhuj ओ डब्ल्यू एन। छह, कथनों को पूरा कीजिए। Tribhuj बी सी ए सर्वांग सम है डैश का। Tribhuj क्यू आर एस सर्वांग सम है डैश का। यहाँ चार Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj बी ए टी और Tribhuj ए बी सी, Tribhuj पी क्यू टी और Tribhuj आर क्यू एस। पृष्ठ एक सौ तिरसठ। सात, एक वर्गांकित शीट पर बराबर क्षेत्रफलों वाले दो त्रिभुजों को इस प्रकार बनाइए कि एक Tribhuj सर्वांग सम हो, दो Tribhuj सर्वांग सम न हो। आप उनके परिमाप के बारे में क्या कह सकते हैं? आठ, आकृति में एक सर्वांग सम भागों का एक अतिरिक्त युग्म बताइए जिससे Tribhuj ए बी सी और Tribhuj पी क्यू आर सर्वांग सम हो जाएं। आपने किस प्रतिबंध का प्रयोग किया? यहाँ दो समकोण Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ए बी सी और Tribhuj पी क्यू आर। नौ, चर्चा कीजिए क्यों Tribhuj ए बी सी Tribhuj एफ ई डी का सर्वांग सम है। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ए बी सी और Tribhuj डी ई एफ। ज्ञानवर्धक क्रियाकलाप यानी एनरिचमेंट एक्टिविटी। हमने देखा कि अध्यारोपण तल आकृतियों की Sarwangsamta को जांचने की एक उपयोगी विधि है। हमने Rekhakhand ओं, कोणों और त्रिभुजों की Sarwangsamta के लिए प्रतिबंधों का वर्णन किया। अब आप इस संकल्पना को बढ़ाकर तल की दूसरी आकृतियों के लिए प्रयत्न कर सकते हैं।
एक, अलग अलग माप के वर्गों के कटआउट सोचिए। अध्यारोपण विधि का प्रयोग वर्गों की Sarwangsamta के लिए प्रतिबंध ज्ञात करने के लिए कीजिए। कैसे सर्वांग समभागों की संकल्पना सर्वांग सम के अंतर्गत उपयोगी होती है? क्या यहाँ संगत भुजाएँ हैं? क्या यहाँ संगत विकर्ण हैं? दो, यदि आप वृत्त लेते हैं तो क्या होता है? दो वृत्तों की Sarwangsamta के लिए प्रतिबंध क्या है? क्या आप फिर अध्यारोपण विधि का प्रयोग कर सकते हैं? पता लगाइए। तीन, इस संकल्पना को बढ़ाकर तल की दूसरी आकृतियाँ जैसे समषटभुज इत्यादि के लिए प्रयत्न कीजिए। चार, एक Tribhuj की दो सर्वांग सम प्रतिलिपियाँ लीजिए। कागज़ को मोड़कर पता लगाइए कि क्या उनके शीर्ष लंब बराबर हैं, क्या उनकी माध्यिकाएँ समान हैं। आप उनके परिमाप तथा क्षेत्रफलों के बारे में क्या कह सकते हैं? हमने क्या चर्चा की? एक, सर्वांग सम वस्तुएँ एक दूसरे की प्रतिलिपियाँ होती हैं। दो, अध्यारोपण विधि तल आकृतियों की Sarwangsamta की जाँच करती है। तीन, दो तल आकृतियाँ माना F1 और F2 सर्वांगसम होती हैं यदि F1 की अक्ष प्रतिलिपि F2 को पूर्णतया ढक लेती है। हम इसे F1 F2 के सर्वांग सम है के रूप में लिखते हैं। चार, दो Rekhakhand माना AB और CD सर्वांगसम होते हैं यदि उनकी लंबाइयाँ बराबर हों। हम इसे Rekhakhand AB Rekhakhand CD के सर्वांगसम है के रूप में लिखते हैं। यद्यपि साधारणतया इसे Rekhakhand AB बराबर Rekhakhand CD लिखते हैं। पृष्ठ एक सौ चौसठ। पाँच, दो कोण माना कोण ABC और कोण PQR सर्वांगसम होते हैं यदि उनकी माप बराबर हो। हम इसे कोण ABC कोण PQR के सर्वांगसम है या M कोण ABC बराबर M कोण PQR के रूप में लिखते हैं। यद्यपि अभ्यास में इसे साधारणतया कोण ABC बराबर कोण PQR के रूप में लिखते हैं।
छह, दो त्रिभुजों की एस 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 Sarwangsamta. एक दिए हुए सुमेलन के अंतर्गत दो Tribhuj सर्वांगसम होते हैं यदि एक Tribhuj की तीनों भुजाएँ किसी दूसरे Tribhuj की तीनों संगत भुजाओं के बराबर हों। सात, दो त्रिभुजों की एस ए एस Sarwangsamta. एक दिए हुए सुमेलन के अंतर्गत दो Tribhuj सर्वांगसम होते हैं यदि एक Tribhuj की दो भुजाएँ और उनके अंतर्गत कोण दूसरे Tribhuj की दो संगत भुजाओं और उनके अंतर्गत कोण के बराबर हों। आठ, दो त्रिभुजों की ए एस ए Sarwangsamta. एक दिए हुए सुमेलन के अंतर्गत दो Tribhuj सर्वांगसम होते हैं यदि एक Tribhuj के दो कोण और उनकी अंतर्गत भुजा किसी दूसरे Tribhuj के दो संगत कोणों और अंतर्गत भुजा के बराबर हों। नौ, दो त्रिभुजों की आर एच एस Sarwangsamta. एक दिए हुए सुमेलन के अंतर्गत दो समकोण Tribhuj सर्वांगसम होते हैं यदि किसी समकोण Tribhuj का कर्ण और एक भुजा किसी दूसरे समकोण Tribhuj के कर्ण और संगत भुजा के बराबर हो। दस, दो त्रिभुजों में ए ए ए Sarwangsamta नहीं होती है। यह आवश्यक नहीं है कि बराबर संगत कोणों के दो Tribhuj सर्वांगसम हों। ऐसे सुमेलनों में इनमें से एक दूसरे की बढ़ी हुई प्रतिलिपि हो सकती है। वे सर्वांगसम होंगे यदि वे एक दूसरे की एक जैसी प्रतिलिपि हों। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक विकास सांगवान। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.